Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों मैं आप लोग से एक छोटा सा चीज जानना चाहता हूं। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में कहा था और आज भी अगेन कहूंगा कि आप लोग को फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो यानी पीसीएमबी चारों सब्जेक्ट्स में आने वाले समय में कौन-कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं वो प्लीज मुझे सब्जेक्ट वाइज जो चैप्टर्स आएंगे वो कमेंट कर दो। मैंने आपसे कहा था बहुत कम लोग का कमेंट आया, मैं चाहता हूं फिर से आप कमेंट करो क्योंकि हमें अभी नेक्स्ट चैप्टर्स कौन सा पढ़ाना है ये आप ही लोग बताओगे। क्योंकि देखो वैसे हम लोग लाइन बाय लाइन जाएंगे, बहुत सारे स्कूल्स में कॉलेजेस में कैसा हो रहा है, आगे के चैप्टर्स पढ़ाए जा रहे हैं, बीच के चैप्टर्स पढ़ाए जा रहे हैं, तो बहुत सारे स्कूल्स अलग-अलग तरीके से पढ़ाते हैं क्योंकि ये बोर्ड नहीं है, ये आपका नॉर्मली एग्जाम्स होता है जो स्कूल के अंदर ही कॉलेज के अंदर ही होता है, करेक्ट है। तो यार थोड़ा कंफ्यूजन ना हो इसके लिए आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए ताकि हमको पता चलेगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए आज का वीडियो लेकर आया हूं। तो आज हमारा जो वीडियो है वो है इलेवेंथ स्टैंडर्ड का बायोलॉजी, जिसमें हम लोग आपका फेवरेट चैप्टर जो हमारा Kingdom Animalia चल रहा था, आज इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर है, लेक्चर नंबर फाइव लेकर आया हूं, यानी आज ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। तो लास्ट का कुछ इंपॉर्टेंट क्या बचा हुआ है, कैटेगरीज बचे हुए, कुछ क्लासेस बचे हुए हैं। आपको याद होगा कि हमने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा था कि पाइसेस क्या होता है, पाइसेस के अंदर हमने देखा था, हमने कॉन्ड्रिस्थाइस, ऑस्टिस्थाइस, ये सभी चीज हमने कंप्लीट कर दिया था अच्छी तरीके से। आज हम लोग सुपर क्लास टेट्रापोडा के बारे में पढ़ेंगे। तो टेट्रापोडा होता क्या है ये सभी चीज जानेंगे, उसके अंदर चार क्लासेस है, कैटेगरीज है, वो हम देखेंगे। तो वीडियो के अंदर बने रहना, बहुत बड़ा नहीं होगा, नॉर्मल वीडियो होगा, पंद्रह बीस मिनट के अंदर ये चैप्टर बचा कुचा लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। आपसे रिक्वेस्ट है जितना हो सके हमारे चैनल के अंदर जितने भी वीडियोस हमने डाले हुए हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो के, आप देखते रहिए, पढ़ाई करते रहिए और अपने कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहिए, ठीक है। ऑल the very best. साथ ही में मुझे आप Instagram पे फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। चलो तो यहां पे सबसे पहले मैं बात करूंगा सुपर क्लास टेट्रापोडा की। जैसे हमने डिस्कस किया था पिछले लेक्चर्स में ही कि पाइसेस होता है जिसमें लिम्स प्रेजेंट नहीं होते। लिम्स यानी दो हाथ दो पैर, that is nothing but the limbs. दो हाथ यानी फोर लिम्स बोलते हैं, आगे के दो हाथ मतलब फोर लिम्स होता है, और पीछे के हमारे मतलब नीचे की तरफ क्या है हमारे पैर है, तो उसको हाइंड लिम्स कहा जाता है। तो फोर लिम्स हाइंड लिम्स, ऐसे दो जोड़ी होती है, टू पेयर्स प्रेजेंट होते हैं। तो अगर two pairs of limbs present है कोई भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर तो उसको बोलते हैं हम लोग टेट्रापोडा। टेट्रा का मतलब होता है चार, तो चार पोड़ा यानी कि एक तरीके से चार लिम्स प्रेजेंट है कुल मिला के। That category of animals is considered as the Tetrapoda, tetrapods भी बोलते हैं उसको, करेक्ट है। अब ये जो टेट्रापोडा है इसके अंदर चार टाइप के क्लास आ जाते हैं क्योंकि ये सुपर क्लास है। टेट्रापोडा क्या है मेरा सुपर क्लास है, तो सुपर क्लास के अंदर चार क्लास आएंगे यानी चार कैटेगरीज आएंगे। तो वो चार कौन कौन से कैटेगरीज है, नंबर वन है एम्फीबिया, दूसरा है रेप्टिलिया, तीसरा है एव्स एंड चौथा है मैमल्स। तो एम्फीबिया क्या होगा, एम्फीबिया मतलब ऐसे जीव जो पानी में भी रहते हैं और जमीन पे भी रहते हैं, उसको एम्फीबियंस कहते हैं। और ये एक ऐसा एनिमल होता है जो कि लिंक क्रिएट करता है पाइसेस में और टेट्रापोडा में, यानी प्योर टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में, तो हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर होता है रेप्टिलिया, रेंगने वाले जीव, जो जैसे कि आपके एलिगेटर्स होते हैं, वॉल लिजर्ड्स होते हैं, वो रेप्टिलिया रेप्टाइल्स में आ जाते हैं। फिर तीसरा है एव्स, जितने भी बर्ड्स होती हैं, उड़ने वाली पक्षी, ये सभी बर्ड्स में एव्स में आ जाते हैं। और चौथा है मैमल्स, ठीक है, तो मैमल्स होते हैं जो इंसान होते हैं, बाकी जानवर होते हैं, ये इस कैटेगरी में आते हैं। तो वो चार कैटेगरी क्या है वन बाय वन पढ़ेंगे। बस आप लोग को एक काम करना है, ये वीडियो को एंड तक देख लेना है, क्योंकि ये चारों जो टॉपिक्स है ना ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बायोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि अगर आप बायोलॉजी पढ़ रहे हो कहीं ना कहीं तो आपको एक इंटरेस्ट होगा कि आगे जाके आप बायो रिलेटेड, अगर आप खास करके जूलॉजी यानी कि जो एनिमल्स ह्यूमन बींग्स का जो पार्ट होता है जिसको जूलॉजी कहते हैं, उसमें अगर आप इंटरेस्टेड हो तो यार ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। और अगर आप प्लांट्स के चीज में इंटरेस्टेड है तो वो आपका बॉटनी हो गया, तो बहुत सारे चैप्टर्स हमने बनाए हैं, किंगडम प्लांटे भी एक चैप्टर था, वो सब चीज के ऊपर ज्यादा फोकस करना, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा एग्जाम्स के लिए, तो ध्यान से सुनना इस लेक्चर को। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्लास एम्फीबियंस की। देखो ये क्लास एम्फीबियंस एक्चुअल में जैसे मैंने बोला कि ये एक ऐसे एनिमल्स होते हैं that is that lives in the lands. क्या बोल रहा है देखो ध्यान से सुनो, क्या बोल रहा हूं मैं, that lives in the land as well as in water. मतलब ऐसे जानवर, ऐसे जीव जो जमीन पे भी रह सकते हैं और पानी के अंदर गए तो भी वो रह सकते हैं। तो आप सोच रहे हो कि सर ऐसा पॉसिबल होता है क्या? Yes, there are so many animals, ठीक है, जो पानी में भी रह सकते हैं, जमीन पे भी रह सकते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं एक नॉर्मल सवाल के तौर पे, आप मुझे बताना कमेंट करके, क्या इंसान एम्फीबियन है? क्या इंसान एम्फीबियन है? कमेंट करके फटाफट से बताना। थोड़ा दो सेकंड के लिए वीडियो को पॉज करो और कमेंट सेक्शन में जाओ और फटाफट से कमेंट टाइप करो। मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चे को मालूम है कि हम एम्फीबियंस है या नहीं है। ठीक है, चलो हो गया, कमेंट हो गया। अब देखो यहां पे एम्फीबियंस का मीनिंग क्या होता है कि that animal that can lives, ये वर्ड याद रखना, that can leaves, leaves मतलब रहना, पानी में डुबकी मार के वापस एक मिनट के अंदर निकल जाना, थर्टी सेकंड के अंदर निकल जाना, that is not considered as the living. Living का मतलब उसके अंदर रहो, दो घंटा, चार घंटा, पांच घंटा, दस घंटा जाके रहो विदाउट एनी प्रॉब्लम, उसको बोलते रहना। तो ऐसे जानवर जो पानी के अंदर भी रह सकते हैं और जमीन पे जब आएंगे तो भी एकदम ठाट से रह सकते हैं, तो उसी को एम्फीबियंस बोलते हैं। यानी ह्यूमन बींग्स वैसा नहीं कर सकते। ह्यूमन बींग्स जो होते हैं पानी के अंदर जब जाएंगे तो उसकी सांस फूलने लगेगी, एक डेढ़ मिनट से ज्यादा वो सांस को रोक नहीं पाएंगे, because we have lungs, we do not have pores, we do not have skins, gill slits and बाकी चीजें नहीं है हमारे पास कि हम लोग पानी में भी ऑक्सीजन ले पाए। तो इसीलिए इस जानवर यानी ये जो कैटेगरीज के एनिमल्स होते हैं ये एम्फीबियंस इसलिए कहलाते हैं क्योंकि इनके पास दोनों ही कैपेबिलिटी होती है, ये पानी के अंदर से भी ऑक्सीजन को खींच सकते हैं और पानी के बाहर जब लैंड पे आएंगे तो भी वो ऑक्सीजन खींच सकते हैं हवाई में से, करेक्ट। एंड इसीलिए इसको एम्फीबियंस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एम्फीबियंस। और ये ज्यादातर फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, ओनली फ्रेश वाटर में ही पाए जाते हैं। एग्जाम्पल्स बहुत सारे होते हैं, जैसे यहाँ पे आप देखोगे एग्जांपल है फ्रॉग, टोड, पता है ना मेंढक होता है और एक मेंढक जैसा दिखने वाला होता है, फिर सैलामेंडर होता है जो गिरगिट जैसा दिखता है, देखो ये सैलामेंडर है। तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स आपको देखने मिल जाएंगे जो क्या होता है एम्फीबियंस के कैटेगरी में आ जाते हैं। अब इनकी जो बॉडी होती है, देखो फीचर समझो, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है, क्या क्या इनकी विशेषता है, ये आपको कम से कम छह सात कैरेक्टरिस्टिक्स याद करना पड़ेगा। शॉर्ट नोट्स के लिए दो तीन मार्क्स के लिए कम से कम छह पॉइंट तो लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, पोइकिलोथर्मिक बॉडी होती है। पोइकिलोथर्मिक मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि इनकी बॉडी का टेम्परेचर क्या होगा, जो सराउंडिंग रहेगा उसके हिसाब से एडजस्ट कर लेगा। समझ लो कि एक ऐसा जगह पे वो है जहां पे ठंड बहुत ज्यादा है तो उसकी बॉडी टेम्परेचर उस हिसाब से एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है। कहीं गर्म ज्यादा है मतलब ठंड नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर, तो उसके हिसाब से एडजस्ट हो जाएगी। कहीं पे ज्यादा गर्मी है तो उस हिसाब से एडजस्ट हो जाएगी। तो whenever the body temperature is regulating और changing according to the surrounding, according to the environment, that is considered as the poikilothermic body. तो उनकी बॉडी क्या है, पोइकिलोथर्मिक है। बॉडी जो होती है वो हेड और ट्रंक में डिवाइडेड है, मतलब सर भी है उनका, सर भी है और पूरा का पूरा ट्रंक रीजन भी उनके पास प्रेजेंट है, ठीक है। अब यहां पे एक और चीज आप देखोगे, ठीक है, एक और चीज यहां पे आप देखो, नेक्स्ट यहां पे मैं जो बता रहा हूं, two pairs of limbs present. Two pairs मतलब दो जोड़ी लिम्स प्रेजेंट है, दो जोड़ी मतलब टोटल चार, दो हाथ फोर लिम्स और दो पैर, ठीक है। तो यहां पे भी आप देखोगे, यहां पे एक पैर, हाथ, फोर लिम्स और ये एक पैर, तो that is nothing four, two pair of limbs, यानी चार लिम्स प्रेजेंट होते हैं। लोकोमोशन वो इसी से कर पाते हैं, चलना फिरना जो होता है उनके अंदर वो इसी से वो कर पाते हैं, ठीक है। और स्किन जो होती है इनकी थोड़ी मॉइस्ट होती है, अगर आप इनको हाथ लगाओ, जैसे मेंढक आपने देखा होगा, सभी लोग ने फ्रॉग देखा है, मेंढक देखा है, तो मेंढक को जैसे आप टच करोगे ना, उनकी स्किन जो थोड़ी सी आपको ना गीली गीली लगेगी, मॉइस्ट लगेगी, ऐसा लग रहा है कि पानी में से निकला है, लेकिन वो सूखा भी रहेगा, अगर धूप में बैठा है तो भी उनकी स्किन जो थोड़ी होती है ना मॉइस्ट होती है। जैसे आप डॉग जो होता है ना, डॉग, ठीक है, डॉग जो होता है वो डॉग के नोज पे हाथ लगाना, कभी भी हाथ लगाओ नोज ठंडी रहती है उनकी, ठीक है। तो that is nothing but उनका वो कैरेक्टरिस्टिक्स है कि उनकी नोज मॉइस्ट होती है। वैसे उसी प्रकार जो इनकी स्किन होती है ये टाइप के एनिमल की, वो हमेशा मॉइस्ट होती है, ठीक है। एक्सोस्केलेटन मतलब बाहर की जो त्वचा है उसके ऊपर जो स्केलेटन प्रेजेंट है, that is nothing but the exoskeleton. तो एक्सोस्केलेटन आर एब्सेंट, मतलब इनके बॉडी के ऊपर कोई स्केल्स प्रेजेंट नहीं है। जैसे मछली में ऊपर की त्वचा पे क्या स्केल्स प्रेजेंट था, जो मछली वाला आपको निकाल के देता है ना, जो मछली खाता है उनको पता है। आप मार्केट में मछली खरीदने जाओ, पाइसेस मछली खरीदने जाओ, वो ऊपर का चमड़ा जो है स्केल, स्केल बोलते हैं, कवच होता है थोड़ा थोड़ा, वो उसको निकाल छुड़ा के देता है आपको। तो इसमें होता ही नहीं, एब्सेंट होता है, ठीक है। आईलिड्स प्रेजेंट है, यानी आईलिड्स जो होती है ना हमारी, देखो आईलिड्स है, ये प्रेजेंट होती है। टिम्पैनम ईयर्स प्रेजेंट है, मतलब जो हमारा कान होता है बेसिकली, ये जो चीजें दिख रही है आपको, ये हमारा कान नहीं है, ये हमारा पिन्ने है, पिन्ने मतलब एक्सटर्नल ईयर है। वैसे एक्चुअल में ईयर अंदर की तरफ है, हमारा जो कान है दोस्तों वो अंदर की तरफ है, जिसको टिम्पैनम कहते हैं, that is internal ear. तो इंटरनल ईयर इसमें प्रेजेंट होता है। अब सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो ये क्लोज टाइप की होती है, जैसे ह्यूमन बींग्स में नॉर्मल तौर पे होती है उसी प्रकार होती है। हार्ट जो है इसमें तीन चैम्बर का, यूजुअली चार चेंबर होना चाहिए, ठीक है, दो वेंट्रिकल दो ऑरिकल, लेकिन यहाँ पे क्या है, तीन ही चेंबर में प्रेजेंट है और ये वेंट्रल प्रेजेंट होता है, मतलब आगे की तरफ ही प्रेजेंट है, जैसे हमारे आगे की तरफ प्रेजेंट है ना, पीछे नहीं है ना, ये डॉर्सल साइड है और ये वेंट्रल साइड है, तो हमारे भी आगे की तरफ प्रेजेंट है। उसी प्रकार इन जानवर के अंदर, यानी ये जो एम्फीबिया कैटेगरीज के अंदर जितने भी जानवर आ जाते हैं सबका हार्ट जो है वो आगे की तरफ ही प्रेजेंट होता है। आरबीसी प्रेजेंट है बाय कॉन्वेक्स फॉर्म में, यानी कि थोड़ा सा इस प्रकार का शेप है, जैसे कॉन्वेक्स आपको पता ही है ऐसा होता है, तो ये बाय कॉन्वेक्स मतलब इस प्रकार का जो है वो इसका शेप प्रेजेंट होगा, ठीक है ना। और ये भी न्यूक्लिएटेड होता है, मतलब इसके अंदर भी ऑब्वियसली क्या प्रेजेंट होगा, न्यूक्लियस कहीं ना कहीं प्रेजेंट होगा, न्यूक्लिएटेड प्रेजेंट होता है। रेस्पिरेशन किसके थ्रू हो रहा है, स्किन के थ्रू हो रहा है, लंग्स के थ्रू हो रहा है, और बक्को फैरिंक्स, जैसे हमारे पास एक फैरिंक्स रीजन होता है, उनके पास बक्को फैरिंक्स है जिसके हेल्प से वो लोग ऑक्सीजन को ले पाते हैं। अब नर्वस सिस्टम भी काफी अच्छा प्रेजेंट है, वेल डेवलप प्रेजेंट है, काफी अच्छी तरीके से फंक्शन हो रहा है। सेक्सेस इनके अंदर सेपरेट है, यानी मेल अलग होगा फीमेल अलग होगा, एक ही के अंदर दोनों प्रेजेंट नहीं है, जैसे हमने नॉन कॉर्डेटा के एनिमल्स के अंदर दिखा था, ठीक है ना, कि मेल भी एक ही में फीमेल भी एक ही में, एग्जाम्पल बहुत सारे देखे थे हमने, उसको हार्माफ्रोडाइट कहते हैं, तो वैसा नहीं है इसमें, ठीक है ना। तो सेक्स सेपरेट है। ओविपेरस है, ओविपेरस होने का मतलब ज्यादातर ये होता है कि उनके बीच में जो फर्टिलाइजेशन हो रहा है वो एक्सटर्नल तौर पे हो रहा होगा ऑब्वियसली। एग्जांपल याद रखना, फ्रॉग है, मेंढक, toad, salamander, these are the some example जो आप लोग याद रख सकते हो। तो अगर आप ये कैरेक्टरिस्टिक्स उसमें से आठ दस कैरेक्टरिस्टिक्स लिख लो, एग्जांपल्स लिख लो, तो डेफिनेटली आपका तीन से चार मार्क्स का जो भी शॉर्ट नोट्स आएगा या फिर क्वेश्चन आंसर्स आएगा, इसके बेस पे आप लिख सकते हो। करेक्ट है, समझ में आ गया? तो ये था हमारा आज का पहला टॉपिक, पहला क्लास, जिसको हम लोग ने कहा क्लास एम्फीबिया, जो पानी में भी रह सकता है और जमीन में भी रह सकता है। करेक्ट है, समझ में आ गया दोस्तों इतना। अब सेकंड क्लास के ऊपर जाएंगे, जो दूसरा हमारा क्लास है जो आज हमें पढ़ना है वो है दोस्तों क्लास रेप्टिलिया। अब रेप्टिलिया का मतलब होता है रेप्टाइल्स। जितने भी दुनिया में जानवर है जो रेप्टाइल्स है, जो रेंग के चलते हैं, रेप्टाइल्स मतलब समझता है रेंग के चलना, तो उसको हम लोग रेप्टिलिया कैटेगरी में डालते हैं। तो फर्स्ट ट्रू टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट्स कहा जाता है। वर्टिब्रेट्स का कैटेगरी चल रहा है हमारा। वर्टिब्रेट्स के अंदर ही आपका पाइसेस आया था, टेट्रापोडा था, तो टेट्रापोडा के अंदर जितने भी जीव हम पढ़ने वाले हैं, अभी हमने एम्फीबियन पढ़ा, फिर हम लोग अभी ये पढ़ रहे हैं, that is nothing but reptiles पढ़ रहे हैं, फिर एव्स पढ़ेंगे, मैमल्स पढ़ेंगे, ये सभी वर्टिब्रेट्स है। वी हैव वर्टिब्रेट्स क्यों है? क्योंकि हम लोग कॉर्डेट्स है, कॉर्डेट्स के अंदर वर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स इसलिए भी है क्योंकि हमारे पास वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट है, ठीक है ना। अब यहां पे आप देखोगे ये मैंने क्यों कहा फर्स्ट ट्रू टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट, क्योंकि ये एक ऐसे जानवर है जो प्योर पानी में नहीं रहते। मतलब इसके पहले हमने जो भी पढ़ा पाइसेस, वो प्योर पानी में रहती थी, इसके पहले हमने एम्फीबियंस पढ़ा, वो भी पानी में रह सकता है, लेकिन ये जो है ना ये पानी में भी रह सकता है कभी कभी, लेकिन प्योर पानी में अगर जाएगा तो ये जिंदा नहीं रह पाएगा। मतलब रहने के लिए अगर पानी में गया तो जिंदा नहीं रह पाएगा, इसको ऊपर आना ही पड़ेगा, इसको जमीन पे आना ही पड़ेगा ऑक्सीजन लेने के लिए। पानी में वो रह सकता है कुछ समय तक, लेकिन उसके बाद उसको जमीन पे आना पड़ेगा। तो that is nothing but the reptiles, ठीक है। और ये क्रॉलिंग एनिमल्स होते हैं, चलते हैं रेंग रेंग के चलते हैं। एग्जांपल्स कई सारे इसके अंदर आ जाते हैं, सांप, स्नेक्स जितने भी होते हैं ये रेप्टाइल्स होते हैं, लिजार्ड होता है, क्रोकोडाइल, एलिगेटर, ये सभी चीज इसके अंदर आ जाते हैं। अब जैसे कि एग्जांपल के तौर पे बात करेंगे फ्यू एक्वेटिक मतलब कुछ ऐसे होते हैं जो एक्वेटिक होते हैं, ठीक है। जैसे सांप भी आप देखोगे, बहुत सारे सांप हो, ऐसे होते हैं जो पानी के अंदर भी जाते हैं, रह सकते हैं, लेकिन एक टाइम पे फिर बाहर जाते हैं। क्रोकोडाइल जो होता है वो पानी के अंदर भी रह सकता है, लेकिन वो थोड़े टाइम के बाद बाहर आ जाते हैं सांस वगैरह लेने के लिए, आराम करने के लिए। तो ये पानी में भी रह सकते हैं और सेमी एक्वेटिक, कुछ सेमी एक्वेटिक होते हैं, पानी में भी रह रहे हैं बीच में और जाके समुद्र के अंदर भी या फिर जमीन के ऊपर भी रह रहे हैं। तो crocodile is the best example for semi aquatic. फिर कुछ ऐसे होते हैं जो प्योर टेरेस्ट्रियल होते हैं, सिर्फ जमीन पर रहते हैं। वॉल लिजर्ड, छिपकलियां जो होती है घर में, कभी पानी में जाती है नहीं, सिर्फ जमीन पर रहती है। तो इस प्रकार के जानवर होते हैं। लोकोमोशन इसके अंदर होता है, मतलब ये लोग चल पाते हैं, बैठ पाते हैं। बैठ पाना मतलब आराम कर पाना, चल पाना, भागना, बहुत सारी चीज कर पाते हैं क्योंकि उनके पास लिम्स प्रेजेंट है, उनके पास हाथ पैर प्रेजेंट है, ठीक है। लेकिन सिर्फ एक ऐसा जानवर है इस कैटेगरी के अंदर, रेप्टाइल्स के अंदर एक ऐसा जानवर है जिसके पास लिम्ब नहीं है, वो लिम्बलेस है। लिम्बलेस का मतलब लिम्ब प्रेजेंट नहीं है, हाथ पैर प्रेजेंट नहीं है। कौन सा एग्जांपल? स्नेक। सांप जो होता है वो भी रेप्टाइल्स है, लेकिन उनके पास हाथ पैर नहीं है रेंगने के लिए, हाथ पैर रेंगने के लिए नहीं है, वो अपने स्किन की हेल्प से, ठीक है, स्किन की हेल्प से वो चलता है, लोकोमोट कर पाता है, ठीक है, याद रखना। इनकी स्किन जो होती है वो थोड़ी ड्राई होती है, सूखी होती है, टच करोगे तो आपको गीला गीला नहीं लगेगा, ड्राई होता है। नॉन ग्लैंडुलर मतलब ग्लैंड्स प्रेजेंट नहीं होते, जैसे ह्यूमन बींग्स में क्या प्रेजेंट होता है आपने देखा है, ह्यूमन बींग्स में स्किन के अंदर स्वेट ग्लैंड यानी पसीना भी निकलता है, पसीना वाला ग्लैंड्स एंड सिबैकस ग्लैंड जिसको ऑयल ग्लैंड्स कहते हैं, तो ऑयल वाला भी निकलता है चिपचिपा, ठीक है, तो वो इसमें प्रेजेंट ही नहीं है। इनकी स्किन जो होती है कवर्ड विद द एक्सोस्केलेटन, मतलब स्किन के ऊपर भी एक कवच है हड्डी का यानी एक्सोस्केलेटन का, जो क्या रहेगा एपिडर्मल स्केल्स रहता है। जैसे आपने एलिगेटर्स, क्रोकोडाइल्स वगैरह देखा होगा, ऊपर की त्वचा होती है ना, ऊपर की जो त्वचा होती है, जो स्किन होती है, वो काफी ठप, क्या बोलते हैं उसको, ठोस होती है, हिंदी में उसको ठोस बोलते हैं, दैट इज कड़क होती है। एंड क्यों होती है? बिकॉज ऑफ द एपिडर्मल, एक स्किन वाली लेयर की स्केल्स, एक परत होती है जो कि उनके स्किन को ऊपर की तरफ से काफी मजबूत और हार्ड बनाता है, ठीक है। अब जो लिजार्ड होती है, छिपकलियां जो होती है और जो सांप होते हैं, शेड देयर स्किन पीरियोडिकली, मतलब जो छिपकली होती है और बहुत सारे सांप ऐसे होते हैं जो अपने स्किन को एक टाइम के बाद निकाल देते हैं और एक वापस से नया स्किन लाते हैं। जैसे स्नेक का, लिजार्ड का तो आपने नहीं सुना होगा, स्नेक्स का आपने सुना होगा कि सांप अपनी जो स्किन होती है वो निकाल देता है, केंचुली बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं, सांप जो होता है अपनी केंचुली निकाल देता है और केंचुली निकालने के बाद वापस से थोड़े टाइम के बाद उसका एक नया स्किन आ जाता है, मतलब उस जब स्किन आने लगता है तो वो अपना पुराना स्किन स्किन को निकाल देता है। तो बहुत सारे लोगों ने देखा भी होगा, मैंने भी देखा है, सांप का जो स्किन होता है ना वो कहीं झाड़ी वगैरह में, कहीं पे हम लोग क्रिकेट खेलते थे तो कभी बॉल जाता था, कोई झाड़ी में बॉल चला गया तो हम लोग देखते थे कि सांप का वहां पे क्या पड़ा हुआ है, ऊपर का स्किन पड़ा हुआ है, क्योंकि वो स्किन को निकाल देते हैं एक समय के बाद, तो वो करते हैं वो लोग। हार्ट जो होता है is not perfectly four chamber, मतलब इसमें भी आप देखोगे ये कैटेगरी के एनिमल्स रेप्टाइल्स में भी चार चेंबर का पूरा चार होना चाहिए, दो ऑरिकल दो वेंट्रिकल होना चाहिए, चार चेंबर होना चाहिए, वो प्रेजेंट इसमें अच्छी तरीके से नहीं है क्रोकोडाइल को छोड़ के। सिर्फ क्रोकोडाइल एक ऐसा जानवर है रेप्टाइल्स में जिसमें चार चेंबर प्रेजेंट है, हार्ट अच्छी तरीके से प्रेजेंट है, ठीक है। अब जो ब्रेन होता है, जो ब्रेन है, जो दिमाग है इसका, वो वेल डेवलप है, यानी रेप्टाइल्स जो जानवर होते हैं इनके पास बहुत अच्छा दिमाग है, बहुत अच्छी तरीके से दिमाग लगा पाते हैं, इसके लिए वो शिकारी होते हैं। ज्यादातर आप देखोगे जो क्रोकोडाइल्स होते हैं, सांप होता है, ये काफी अच्छा दिमाग लगाते हैं, वेल डेवलप ब्रेन होता है। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, यानी मेल अलग फीमेल अलग होता है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो रहा है, फर्टिलाइजेशन अंदर हो रहा है, ठीक है।
बट ये ओवीपेरस है, मतलब ये अंडा देने वाले जीव है। जरूरी नहीं है कि अगर फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो रहा है मतलब ये विविपेरस ही होगा। फर्टिलाइजेशन इंटरनल तो है लेकिन ये है ओवीपेरस, मतलब अंडा देता है। लेकिन एक चीज को छोड़ के, वाइपर जो आप जानते हो, रसल वाइपर, वाइपर ऐसे एक प्रजाति है सांप की, स्नेक्स जो होते हैं ना ये डायरेक्ट अपने न्यू वन को देते हैं। सांप ज्यादातर स्नेक, स्नेक जो होते हैं वो अंडा ही देते हैं, आपने देखा होगा बहुत सारे स्नेक अंडा देते हैं, यानी ओवीपेरस है। लेकिन वाइपर जो होता है, सांप, वाइपर सांप जो होता है ना, वो एक नया बच्चा डायरेक्ट जो है वो उसमें से निकालता है, मतलब वो विविपेरस होता है, एक को छोड़ के बस, ठीक है। एग्जाम्पल कोबरा याद रखो, वॉल लिजर्ड याद रखो, क्रोकोडाइल, ऐसे कई सारे एग्जाम्पल आप लोग याद रख सकते हो। करेक्ट है, यहां तक आपको समझ में आ गया दोस्तों। उम्मीद करता हूं काफी मजेदार तरीके से हम आपको पढ़ा रहे होंगे, ठीक है। मेहनत जारी है, तो बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि यार ये जो मेहनत है ना इसको वेस्ट मत होने देना, क्योंकि यार हम यहां तक आ गए, वन मिलियन तक आ गए और हमने कभी सोचा भी नहीं था कि हम यहां तक पहुंचेंगे, लेकिन आपने जो कंटिन्यूसली प्यार जो दिखाया और विद इन थ्री ईयर्स यहां पे आए हैं, लॉकडाउन से हमने स्टार्ट किया और विद इन थ्री ईयर्स आज यहां पे पहुंच गए, तो ये बहुत फक्र की बात है, बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। लगभग थ्री इयर्स तो ऑन एन एवरेज हुए, लेकिन देखा जाए तो काम हमने शुरू किया था लॉकडाउन के बाद से ही, तो यानी दो ढाई साल ही हुए चैनल को, और इस दो ढाई साल में ही आपने वन मिलियन कंप्लीट करा दिया है, तो बहुत अच्छा लगता है। लेकिन ये जर्नी अभी रुकेगी नहीं, ये जर्नी में और मेहनत जारी है। थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज चल रहा है, इसके लिए रेगुलर वीडियो नहीं आ पा रहे। वैसे आपको तो मिल रहे होंगे रेगुलर, हमारे बाकी टीचर्स के वीडियोस आपको मिल रहे होंगे, लेकिन मेरे थोड़े इरेगुलर आए थे क्योंकि बीच में मैं काफी बीमार पड़ गया था, ठीक है, एंड कुछ फैमिली इंटरनल इश्यूज चल रहे हैं, तो वो सब चीजें हैं, मैं आपके साथ भी शेयर करूंगा वो सब चीजें, ठीक है। तो कभी कभी दिमाग काम नहीं करता है, लेकिन यार हमसे, हम भी एक इंसान ही है ना यार, आप भी कहीं ना कहीं सोचोगे तो यार मैं भी पच्चीस ट्वेंटी सिक्स ईयर्स का व्यक्ति हूं, तो आप भी समझ सकते होंगे आपके घर में भी कोई बड़ा भाई बहन होगा आपका इस एज का, तो आपको रियलाइज होगा कि यार कितना टेंशन होता है ये सब चीज में, ठीक है। तो बहुत ज्यादा स्ट्रगल फेस है, लेकिन कोई बात नहीं, मेहनत कर रहे हैं और आप लोग के लिए बहुत अच्छा काम भी करेंगे, ठीक है। तो आप लोग सपोर्ट बनाए रखना। अब देखो ये हो गया हमारा सेकंड क्लास, रेप्टिलिया पढ़ लिया, रेप्टाइल्स जो होते हैं वो पढ़ लिया। अब तीसरा जो कैटेगरी है क्लास है वो है एव्स। अब एव्स का मतलब क्या होता है, दुनिया में जितने भी प्रकार के बर्ड्स होते हैं ये सभी के सभी एव्स के अंदर आ जाते हैं। दुनिया में पक्षी जितने भी हैं वो एव्स होते हैं, उसको साइंटिफिकली क्या कहते हैं, एव्स कहते हैं। तो ये क्या है, एव्स यानी बर्ड्स। अब इनमें क्या होता है कि जो दो आगे के जो हाथ है, जो बाकी जानवर में दो आगे के जो हाथ थे ना, फोर लिम्स कहते हैं जिनको, वो फोर लिम्स इनके पास नहीं है, लेकिन वो फोर लिम्स ही मॉडिफाई हो गया है विंग्स के अंदर, क्योंकि अब उनके पास जो है वो पंख आ गए हैं, क्योंकि वो जो उनका फोर लिम्स था, जो हाथ था उनका, उसको कुछ काम नहीं है, तो वो मॉडिफाई हो गया, एडाप्टेशन होता गया जब पहले के जमाने में, एंड वो धीरे धीरे विंग्स में कन्वर्ट हो गया, एंड विंग्स के हेल्प से वो लोग आसमान की ऊंचाइयों पे उड़ सकते हैं। तो विंग्स में कन्वर्ट हो गया फॉर फ्लाइंग, फ्लाई करने के लिए, ठीक है। हाइंड लिम्स जो पीछे के पैर हैं, तो ऑब्वियसली पैर ही बोलेंगे उसको, हाइंड लिम्स, ठीक है। तो हाइंड लिम्स फॉर वॉकिंग, मतलब वो चलने के लिए, भागने के लिए, कुछ चीज को, जैसे ब्रांचेस पे चिड़िया बैठती है, कोई कोई ऐसा स्टेम है, ब्रांचेस है, ठीक है ना, उसके ऊपर बैठी है, तो उसको पकड़ के रखने के लिए, ग्रिप करने के लिए वो हाइंड लिम्स जो है वो प्रेजेंट होता है। अब कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जो एक्वेटिक होते हैं, जो पानी में भी रह सकते हैं, ठीक है ना, पानी के ऊपर भी तैर सकते हैं। तो एक्वेटिक बर्ड्स जो होते हैं ना, उनके वेब जो होता है ना उसमें प्रेजेंट होता है बिटवीन their toes, मतलब जो उनका टोज होता है, जो पंजा होता है ना, उसके बीच में ना ऐसा वेब होता है। वेब मतलब क्या होता है, वो पैक होता है कि वो जब पानी के ऊपर अपना पैर रखेंगे तो वो डूबेगा नहीं, वो उल्टा तैरेगा, तो वेब प्रेजेंट होता है, ठीक है। क्या प्रेजेंट होता है उनके टोज के बीच में, जो एक्वेटिक बर्ड्स होते हैं उनके टोज के बीच में वेब प्रेजेंट होता है। एग्जांपल है डक, आपने ध्यान से देखा होगा डक को, उसके पैर को देखना, आप वैसे इमेज ढूंढोगे गूगल वगैरह पे तो मिल जाएगा, ठीक है। तो डक का देखना उनका पैर जो होता है वो पूरा जुड़ा हुआ आपस में जो होता है ना पूरा पैक होता है, सो that वो जब पानी में पैर रखेंगे तो वो डूबेगा नहीं। ओके, बॉडी जो होती है वो स्ट्रीम लाइंड होती है। स्ट्रीम लाइंड मतलब क्या होती है, जैसे बोट होता है ना, बोट, ठीक है ना, इस प्रकार से अगर मैं शेप बताने की कोशिश करूं, इस प्रकार से इसकी शेप होती है, मतलब आगे से भी एकदम धारदार, पीछे से भी एकदम धारदार, टोकीला होता है, भले उनके पास बीक होता है ना, वो चोच होता ही है, ठीक है। तो ऐसा होता है ताकि जब वो आसमान में उड़े, हवा के अंदर उड़े, तो हवा जो है उसको रोके ना, उल्टा हवा को वो चीर के, हवा को काटते हुए आगे जाए। तो आपने देखा होगा काइट जो होती है उसका शेप भी ऐसा होता है। अगर काइट का शेप ऐसा नहीं होता तो काइट भी आसमान में उड़ नहीं पाता, क्योंकि उसका ऐसा शेप होने की वजह से वो जो एयर होता है, एयर का जो रेजिस्टेंस होता है उसको वो काट के जाता है। तो इसीलिए वो स्ट्रीमलाइन होती है बॉडी फ्लाई करने के लिए, ठीक है। बॉडी इनकी क्या है, होम्योथर्म है, मतलब जो ये बर्ड्स होते हैं ना, इनकी बॉडी जो है वो होम्योथर्म है। जैसे इसके पहले हमने जो पढ़ा एक्वेटिक एनिमल्स, माफ करना एम्फीबियन पढ़ा, रेप्टाइल्स पढ़ा, उनकी बॉडी क्या थी, पॉइकिलोथर्म थी, मतलब सराउंडिंग के हिसाब से उनकी बॉडी टेम्परेचर एडजस्ट हो रही थी। लेकिन ये ऐसे नहीं है, ये बर्ड्स जो है ना ये वार्म ब्लडेड होते हैं और होम्योथर्म्स होते हैं, मतलब इनकी जो बॉडी टेम्परेचर होती है वो कांस्टेंट होती है, वो भैया चेंज नहीं होती, body temperature will always be constant. Exoskeleton जो होता है वो फेदर्स होता है, उनके पास पंख होते हैं, जैसे विंग्स होते हैं उड़ने के लिए, वैसे उनकी पूरी बॉडी जो होती है कवर होती है विंग फेदर से। फर होता है ना, फर, फेदर्स, जो कभी आपने देखा होगा कि टूट के नीचे भी गिर जाता है, देखा होगा आपने, तो फेदर्स लगे होते हैं। स्केल्स हाइंड लिम्स में प्रेजेंट होता है, जो उनका पीछे का पैर जो होता है हाइंड लिम्स, उसमें स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। बॉडी जो होती है वो हेड भी है उनके पास, नेक भी है, ट्रंक भी है, पूरा पोर्शन है, और पूंछ भी होती है किसी किसी बर्ड्स को। पूंछ मतलब वो टेल वाली जो फेदर होती है ना, वही होती है टेल आपकी, ठीक है। अब बोन्स जो होते हैं इसमें आप देखोगे, जो बर्ड्स होते हैं बोन्स उनके हॉलो होते हैं। हॉलो मतलब अंदर से खोखले। क्यों खोखले होने चाहिए? क्योंकि तभी तो हल्के रहेंगे, ताकि वेट जो है वो रिड्यूस किया जा सके। क्योंकि अगर बर्ड कोई है, अगर देखो बहुत बड़े बड़े बर्ड भी होते हैं, ऑस्ट्रिच आपने देखा होगा, ऑस्ट्रिच भी बर्ड है, लेकिन ऑस्ट्रिच उड़ता नहीं है। तो अगर मैं बात करूं, बहुत सारे बर्ड है जिनके पास पंख है लेकिन फिर भी उड़ नहीं पाते हैं बिकॉज ऑफ देयर वेट. तो ज्यादातर केसेस में आप देखोगे, ज्यादातर क्या 99% केसेस में आप देखोगे जो बर्ड्स होते हैं वो छोटे साइज में भी होते हैं और उनके बोन्स हॉलो होते हैं, और इसके वजह से ही वो उड़ पा रहे हैं, क्योंकि उनकी बॉडी का वेट अगर ज्यादा रहेगा तो उतना वेट लेके उड़ पाना नामुमकिन है। तो वो वेट हल्का, हल्का होना चाहिए। इसके लिए नेचर ने उनको इस प्रकार बनाया कि उनकी जो हड्डियां होती है, जो बोन्स होती है, वो खोखले होते हैं। हमारे हड्डियां खोखले नहीं है, वजन है, एक बोन में भी वजन है। हमारे पैर के बोन्स देखो कितने वजनदार होते हैं, करेक्ट। अब जो जबड़े होते हैं, जो जॉ होता है, जैसे हमारे ये जॉ है, ठीक है, ये जॉ है, तो उनका जॉ जो होता है ना उनमें कोई तीत प्रेजेंट नहीं होता। हमारे पास तीत है चबाने के लिए कोई चीज को, लेकिन उनको इसकी जरूरत नहीं पड़ती, उनके पास तीत नहीं है, बल्कि वो चीज मॉडिफाई होकर बीक बन गया, चोच बन गया। क्या बन गया है? चोच बन गया, ताकि कोई भी चीज को वो सीधा पिक करके और सीधा स्वैलो कर सके, तो बीक है उनके पास। अब इनके पास जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ह्यूमन बीइंग जैसा नहीं है कि इसोफेगस से खाना लिया, स्टमक में गया, स्टमक उसको पचा रहा है, various types of enzymes and, uh, HCl present है, वैसा नहीं है। इनके पास क्रॉप एंड गिजार्ड एक डाइजेस्टिव ऑर्गन होता है जो इनमें प्रेजेंट होता है, क्रॉप एंड गिजार्ड। जब आप एक चैप्टर में जाओगे, I guess cockroach वाला एक चैप्टर है, एनिमल टाइप्स का करके है एक चैप्टर, फोर्टीन या थर्टीन चैप्टर में आपको पढ़ाऊंगा, क्रॉप एंड गिजार्ड उसमें आएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो क्रॉप एंड गिजार्ड जो होता है वो प्रेजेंट होता है डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर। ब्लड जो होता है वो लाल कलर का होता है, आपने बर्ड्स का ब्लड तो देखा ही होगा, रेड कलर का होता है। हार्ट चार चेंबर से बना हुआ है, proper two auricle two ventricles present होंगे, ठीक है। रेस्पिरेशन लंग्स से हो रहा है, मतलब लंग्स प्रेजेंट है, अच्छे तरीके से ऑक्सीजन ले पा रहे हैं वो लोग। ब्रेन इनका काफी अच्छा है, वेल डेवलप्ड ब्रेन है। सेक्सेस सेपरेट है, मेल बर्ड फीमेल बर्ड अलग अलग होते हैं। ओविपैरस होते हैं, ज्यादातर बर्ड अंडा ही देते हैं, ऑब्वियसली ओविपैरस होते हैं। फर्टिलाइजेशन लेकिन अंदर की तरफ से हो रहा है, फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल, ठीक है। एग्जाम्पल कई सारे बर्ड्स है, एग्जाम्पल कुछ भी लिख दो, पीजन है, स्पैरो है, ऑस्ट्रिच है, ठीक है ना, पैरोट है, मैना है, जो भी आप नाम दे सकते हो वो ले सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा third category, that is nothing but the class Aves यानी बर्ड्स। समझ में आ गया? तो ये था तीसरा। अब चलते हैं हमारे चौथे क्लास की तरफ जिसका नाम है मैमल्स, और वो इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक है, यानी आज चैप्टर हमारा कंप्लीट हो रहा है फाइनली Kingdom Animalia, ठीक है। तो ध्यान से सुनना, ये है हमारा मैमल्स। तो क्लास मैमल्स ये क्या होता है? मैमल्स, क्योंकि मैमल्स क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसके अंदर एक ऑर्गन प्रेजेंट है जिसको बोलते हैं मेमोरी ग्लैंड्स। अभी जो मेमोरी ग्लैंड्स है वो क्या है? अब बहुत सारे लोग बोलेंगे सर मेमोरी ग्लैंड मतलब दिमाग वाला ग्लैंड। मेमोरी अलग होता है, M E M O R Y, memory अलग है, दिमाग, ठीक है, मेमोरी याददाश्त वो अलग, this is mammary, this is mammary. तो मैमरी ग्लैंड्स का मतलब होता है ऐसा ग्लैंड जिसमें दूध बनता है और दूध प्रोड्यूस होता है, यानी कि ऐसे जानवर जिनके बॉडी के अंदर दूध प्रोड्यूस हो सके, खासकर फीमेल्स के अंदर। आपको पता ही है कि दूध जो होता है वो फीमेल्स के अंदर ही बनता है। हम जब छोटे होते हैं हम अपनी मम्मी का ही दूध पीते हैं, करेक्ट है। तो फीमेल्स के अंदर दूध बनता है, चाहे वो ह्यूमन बींग्स हो चाहे वो दूसरे जानवर हो। कई सारे जानवर आते हैं इसमें, ह्यूमंस भी आ जाते हैं इस कैटेगरी में, बंदर आ जाते हैं, चमगादड़, बैट्स, पक्षी नहीं है याद रखना, बच्चे कंफ्यूज होते हैं। बैट्स, चमगादड़ जो होता है वो उनके पास पंख है भले, लेकिन वो बर्ड नहीं है, वो एव्स नहीं है, वो है मैमल, because उसके पास भी मेमोरी ग्लैंड प्रेजेंट है, वो भी अपने बच्चों को दूध पिलाता है, करेक्ट। कैमल्स हो गए, कई सारे ऐसे जितने भी जानवर हैं जिनके पास मेमोरी ग्लैंड है, गाय भैंस ये सब इसी के अंदर आते हैं, मेमोरी, मैमल्स के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो मिल्क प्रोड्यूसिंग एबिलिटी होता है, खासकर क्यों होता है? ताकि वो अपने बच्चों को, यंग वंस को दूध पिला सके, उनको न्यूट्रिशन दे सके, करेक्ट। अब ये ओमनी प्रेजेंट होता है। ओमनी प्रेजेंट का मतलब हर जगह पाया जाता है। आप दुनिया में कोई भी कोने में देख लो, आपको मैमल्स देखने मिल जाएंगे, कहीं पे आपको ऊंट देखने मिल जाएंगे, तो कहीं पे ह्यूमन बींग्स तो यार हर जगह प्रेजेंट है आजकल, वैसे भी बंदर, बैट्स हर जगह आपको देखने मिल जाएंगे, ओमनी प्रेजेंट है। बट मोस्टली ये लोग टेरेस्ट्रियल होते हैं, जमीन पे ही रहना पसंद करते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो एक्वेटिक में रहते हैं या फिर कुछ ऐसे होते हैं जो हवा में उड़ते हैं, जैसे चमगादड़ वगैरह हो गया, ठीक है। लिम्स यूज होता है लोकोमोशन करने के लिए, यानी एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, वॉकिंग करने के लिए होता है, उड़ने के लिए होता है, फ्लाइंग, चमगादड़ लोग उड़ते हैं, इससे ही उड़ते हैं ऑब्वियसली, लिम्ब से उड़ते हैं, क्लाइंब करने के लिए, चढ़ने के लिए, स्विम करने के लिए। तो ऐसे कई सारे जीव हैं ये सब के अंदर, ये कैटेगरीज के अंदर जो अपने अपने तरीके से उसको यूज करते हैं। बॉडी क्या है? हेड, बॉडी हेड है, नेक भी है, ट्रंक भी है और टेल भी है। अब आप बोलोगे सर ह्यूमन बींग्स के बाद टेल किधर है? ह्यूमन बींग्स के पास भी टेल था एक जमाने में, लेकिन वो धीरे धीरे अडेप्टेशन से गायब हो गया, ठीक है। होम्योथर्म से मतलब सेम बॉडी जो है वो कांस्टेंट रहेगी, टेम्परेचर, बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है। आप बोलोगे सर हमारे पास किधर स्केल्स है, स्केल्स किधर है हमारे पास? अरे हमारे पास स्केल्स नहीं, हमारे पास हेयर है। हेयर देखो हर जगह हेयर है कि नहीं, तो हेयर हमारे लिए एक्सोस्केलेटन है। फर होता है, फर मतलब पंख प्रेजेंट होता है ना, किसके बैट्स में होगा ऑब्वियसली, चमगादड़ में। नेल्स होता है हमारे पास, नाखून, हॉर्न्स होते हैं, किसी किसी में कांटे होते हैं। तो ऐसे कई सारे फीचर्स प्रेजेंट होते हैं इन जानवर के अंदर, मैमल्स के अंदर। स्किन जो होता है वो ग्लैंडुलर है, मतलब स्किन के अंदर भी ग्लैंड्स प्रेजेंट है। कौन से कौन से ग्लैंड है? पसीना वाला स्वेट ग्लैंड्स और ऑयल वाला सिबैकस ग्लैंड कहते हैं, sebaceous gland, oil glands. External ear present है। अब आप देखो ह्यूमन बींग्स एग्जांपल है, तो हमारे पास एक्सटर्नल कान प्रेजेंट है, इसको बोलते हैं पिन्ने। क्या बोलते हैं? पिन्ने बोलते हैं इसको, करेक्ट। टीथ भी प्रेजेंट होता है मोस्ट ऑफ द टाइम में, ठीक है। इसमें डेंटिशन प्रेजेंट होता है, डेंटिशन यानी कि जो दांतों का स्ट्रक्चर है वो प्रेजेंट रहता है। ब्लड रेड कलर का होता है, हार्ट प्रॉपर फोर चैम्बर का होता है, वेंट्रल साइड प्रेजेंट होता है, आगे की तरफ प्रेजेंट होता है। ब्रेन काफी अच्छा है, वेल डेवलप्ड ब्रेन है इसके अंदर। साथ ही में रेस्पिरेशन हो रहा है, किसके थ्रू हो रहा है? लंग्स के थ्रू हो रहा है, ठीक है। मोस्टली ये जानवर विविपैरस होता है, यानी कि अपने बच्चों को डायरेक्टली पैदा करता है, अंडा नहीं देता है, तो ये विविपैरस है, except one that is duck billed platypus. ये एक ऐसा जानवर है जो अंडा देता है इस कैटेगरी के अंदर, तो इसको एक्सेप्ट करके, इसको छोड़ के बाकी सब विविपैरस है, ये वाला ओविपैरस है, ठीक है। एग्जाम्पल ह्यूमंस है, मंकी है, बैट है, कैमल्स है, काउ, बफेलो, डॉग, जो भी आपको गिनना है गिन लो, ये सभी के अंदर वो आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया? तो यही था हमारा मैमल्स जो आपको हमने एक्सप्लेन कर दिया, उसके पूरे फीचर्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स हमने बता दिए। तो उम्मीद करता हूं काफी अच्छा लगा होगा आपको, अच्छी तरीके से ये समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ दोस्तों हमारे जितने भी टॉपिक्स थे इस चैप्टर के अंदर वो हो गए हैं कंप्लीट, और इसी के साथ ये चैप्टर भी हो गया हमारा कंप्लीट। तो बस आज के लिए इतना ही, ये वीडियो यहीं पे स्टॉप करेंगे, लेकिन आने वाले लेक्चर्स में आप लोग को जो भी चैप्टर्स की रिक्वायरमेंट रहेगी कमेंट करना, हम वीडियो स्टार्ट करेंगे, बहुत मजा आएगा, ठीक है। अभिषेक सर भी जुड़ेंगे हमारे साथ, हमारे साथ इलेवंथ पढ़ाने के लिए, बायो के लिए, ट्वेल्थ को ऑलरेडी पढ़ा ही रहे वो, तो बहुत मजा आएगा। आप लोग बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूं। वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.